लोग किसी बात का मनचाहा मतलब कैसे निकालते हैं या वताने के लिए मैं एक कहानी सुनाता हूँ एक डॉक्टर को सरावियों के एक समू को समभोधित करने के लिए मिहमान वक्ता के रुप में बुलाया गया वह उनके सामने कोई ऐसा नमूना पेश करना चाहता था जिसे से उन्हें या अहसास हो कि सराव सेहत के लिए नुकसान दे होती हैं उसने दो काच के बरतन लिए एक में साब पानी भरा और दुसरे में सराव भरी उसने साब पानी में एक केचुआ को डाला वह असानी से तेरता हुआ पानी के उपर आ गया फिर उसने एक केचुआ सराव में डाला और वह सबकी आँखों के सामने टुक्रे टुक्रे हो गया वो यह सावित करना चाहता था कि सरीर के अंदर सराब का ऐसा ही असर होता है नमुना पेश करने के बाद उसने सरावियों के समुझ से पूछा कि उन्हें इसे क्या सिख मिली उसका सभा सुनकर पीछे बैठे एक सरावी ने जवाब दिया इसका मतलब यह है कि सराव पीने से हमारे पेट में कीरे नहीं होंगे क्या उस कहानी का यही संदेश था बिल्कुल नहीं किसी बात का मन चाहा मतलब ऐसे ही निकाला जाता है हम वह नहीं सुनते जो हमें सुनाया जाता है बल्कि वह सुनते हैं जो हम सुनना चाहते हैं हमें मिली बहुत सारी नियामते चीपे हुए ख़ाजाने की तरह हैं हमें अपनी दिक्ते के बारे में नहीं वल्की अपने नियम मतों के बारे में सोचना चाहिए धन्यवाद